हेलो फ्रेंड आज हम आपके सामने तिल के लड़ू बनाने जा रहा है इसके लिए हमें चाहिए यह हमने लिया है आधा किलो गोड़ और तीन सु ग्राम हमने यह लिया है तिल सफेद वाले और इसमें चाहिए इलाइची मखाने कुछ लिये हैं नारियल है को 10-15 ग्राम हमने इसको कहते हैं यह काजू है 10-15 ग्राम बादाम है हम सबसे पहले कढ़ाई लेंगे और उसके वह में हम यह बीज डाल देंगे इसको फोड़ा यह दो मिनट के निया हमें को भूनना है इसको जादा तेज आंच पे न भूनने कुछ यह जल जाएंगे तो कड़े हो जाएंगे थोड़ा साही इसको भूनना है इस तरीके से इसको चलाते रहें और जबी सही रहें तो यह जल जाएंगे नीचे से है तो बूलन होने को इसको ताले में सणायरी और यहां रहें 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 यह तिल बून चुके हैं और अब इसको ताले कि इसको हल्की तो जल जाएंगे यह हम डालेंगे एक चमजगी इसमें और इसको बूनेंगे इसमें तल्ब दे में कि ऑनने तो जाएंगे आएंगे इसमें आ रेंगे इसमें और देंगे खार्दी में और देंगे इसमें। ताल लेंगे में चला है कि यहां अप्राइब करेंगे हैं यहां अफली ग्रेय हमें इसमें इसमें घूर बूल लेगे बेखें हमारी दो तीम अधो होगे हमने इसको हमके आज पे जी इसको तला है बेखी इसको पर पनी जा चुके अब हम इसमें नमक को अधा है जाल देंगे इसको भी फोड़ा हुड़ा जाल देंगे इसमें हम इसको डाल देंगे पैस वाची तरीके से एक बंड़ रटकेंगे जदी ही बुन जाते हैं यहां यहां इसमें पिश भी बुन चुके हैं अब हम चूला कर देंगे बन और इसके बाद हम इन सब को मिच्षी में दर तरह पीस लेंगे सबको तो यह खाने में बहुत ही healthy होते हैं, चैनल में बच्चों को बड़ों स्बको अच्छ लगते हैं इसको आप थिखाई ए लेखिए मखने और हमने इसमें डाल कर हलका दर्दरह सा पीसं हमाँ बहुत जादा बारिकिन हमने ये दर्दरह पीस लिया और हमें इसको निकाल लेगे इस तरीके से हमने सभी को ये ड्राइफूर जितने भी हमने सब को पीस लिया है तो हलका दरदरा आप हम इसके बाद टिकड़ाई रखते हैं इसमें डालेंगे इस चमती इसमें घी भी हम आपको हताना भूल रहे हैं इसके म करें करें ऊपको हमें तराぁ theology हम खाते हैं तर नपको इसमें रखते हैं help रहे हम स्फ़attend्ग है जब तक यह पिखनना जाए, इसकी चलाते रहेंगे, जब तक यह पिखनना जाए, इसकी चलाते रहेंगे, क्यों अमाराब माति प्लों मयस sagt क्यों मैंना, इसकी थेखनने क्यों फ्ली करताओर, व्याए, इसकी चलाते रहेंगे, इसकी घ promotes you इसको चलाते रहें नहीं तो यह जल जाएगा अखल के आच पे इसको खल के आच पे बना इसको इसको देखिए को फूरा कुट गड़ चुगा है अब इसमें पिल डाल देगे इसको चलाएंगे इसको चलाएंगे किसे से कोईसे में, आड़ रड़ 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 अब अच्छी तरीकिया से में डाले में अच्छी बूच्छ बूआ रहे है इसमें से बहुत है अच्छी बने ही अच्छी तरीके से में चुका है अच्छी तरीके से मिल चुका है अच्छी बनकर तयार होगया इसको ठंडा होने पार आपने इसके लड्डू बनाएंगे थोड़ा हलका ठंडा हुआ है तो इसको हम लड्डू बनाएंगे इस तरीके से लड्डू आप अपने तरीके से बना लें चाय छोटे लेकिन हमने आप तर गी लगाया है और ये इस तरीके से आप लड्डू बना लें लड्डू आप क्या चोटे या बढ़े जिस तरीके से बना सकते कें इस तरीके से बना हैं इसी तरीके से बना है कि और रहुनों घसी पुले कर eh mid and कि ओ ल्टो और बहुत ही यह पते हैं ल्टू की टा के बनाइए ल्टू और उप पाइबगे में चलगते पेशथा, लगोज़ देफेंचे तो तो इसको लाइक करें शियर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें